स्टुडेंट्स इस क्वेश्चन में हमें गिवन होंके दो अधर सेर्कल्स विस सेंटर ओ और अड ओ प्राइम और हम लोग इनके उपर ट्राउ करने हैं ट्रांस्वर्स कॉमन टेंजन्ट सबसे पहले हम ओ और ओ प्राइम के सेंटर्स को मिला लेंगे अब इस लाइन का सेंटर हमने मालूम करना है तो हम लोग पहले पॉइंट O के उपर कंपस को रखे इस तरह उपर और नीचे दो आख्स लगाएंगे फिर O' के उपर कंपस को रखे उपर और नीचे एक एक आख्स लगा लेंगे जहां पे दोनों आख्स मिल रहे हैं इन दोनों पॉइंट को आपस में जॉइन कर लेंगे तो ये हमारी लाइन O O' को सेंटर पॉइंट M के उपर जाके कट करेंगी अब हमने M और किसी एक सर्कल के बीच में सेंटर पॉइंट मालूम करना है तो इस काम की जिए हम लोग M और O को चूज़ कर लेते हैं और इस तरह compass ओपन करके पहले की तरह उपर और नीचे एक एक आख लगा लेते हैं पिर अब पॉइंट O की उपर compass को रखके उपर और नीचे एक एक आख लगा लेते हैं और इन दोनों points को join कर लेंगे, तो हमारे पास O और M का center आगे है, जिसको हम point N कह देते हैं. अब next step में हम लोगों ने क्या करना है, कि हम लोगों ने on जितना radius open करना है compass से, और N point की उपर compass को रखके एक circle draw कर लेना है. ये circle मैं dotted इसलिए draw कर रहा हूं, ताकि लोगों को confusion ना हो और ये हमें पता हो कि ये हमारा unwanted circle है हम लोगों ने गलती से इसके उपर tangent नहीं बना देना अब जहां पे ये दो circles आपस में टच कर रहे हैं इंटरसेक्ट कर रहे हैं तो उनको हम नाम दे देते हैं point P और point P prime इन point से point M तक हम लोग line पनाएंगे और उसको आगे extend कर देंगे तो वो हमारे next circle को touch करती हुई जाएगी P M Q prime ये हमारा पहला transverse common tangent बन गया और P prime M Q ये हमारा दूसरा transverse common tangent बन गया अगर आप चाते हैं कि आपके teacher इस तरह की quick video बनाते रहे हैं कि कमेंट्स में जरूर लिखेगा आपको ये videos कैसी लिख रही हैं और मजीद किस topic पर आप जाते हैं कि आपको videos बना कर दीचें